आए देखिए, कॉर्पोरेट गवर्नेंस में डायरेक्टर्स जो कमिटीज़ फॉर्म करते हैं वो कौन सी होती हैं और उनके रूल्स क्या हैं और इसमें क्या डिस्कस होता है। देखिए, इसमें मैंने छः कमिटीज़ की बात की, लेकिन ये छः भी से ज़्यादा हैं, लेकिन कम अज़ कम ये कमिटीज़ तो हर कंपनी में आपको मिलेंगी। ऑडिट कमेटी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, ऑडिट के बारे में नोट करें, एक है एक्सटर्नल ऑडिट, वो जो बाहर से लोग आते हैं ऑडिट करते हैं, साल के एंड पर आते हैं, क्वार्टरली भी आ जाते हैं। एक वो है इंटरनल ऑडिट, एक कमेटी बनाई जाती है जिसके हेड्स होते हैं और फिर वो डेली बेसिस पर वो काम को वेरीफाई करते हैं। ये इंटरनल ऑडिट की बात। एक इंटरम ऑडिट भी होता है, लेकिन वो एक्सटर्नल लोग करते हैं आप, यानी आप छः महीने के बाद बुला लें, क्वार्टर के बाद बुला लें। लेकिन यहाँ जो है ना ये ऑडिट कमेटी, ये internal audit plus external audit दोनों के लिए, यानी इसमें जो भी ऑडिट होना है, यानी इसमें जो मेंबर्स हैं वो क्वालिफाइड होने चाहिए। क्वालिफाइड तो मीन कि जी उनको ऑडिट एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऑडिट का मतलब सिंपली इतना ही है कि आप ये देखें कि जो हमने रूल्स फ्रेम किए हैं, हमारे जो एसेट्स लाइबिलिटी इनकम एक्सपेंस जो है वो बिज़नेस ही के लिए है, वो बिज़नेस से अलग से तो नहीं, कोई पर्सनल एक्सपेंस तो नहीं डाला जा रहा। तो इंटरनल ऑडिट जो है that is the most important. उसमें ये होता है कि आपने हर काम का जो है, हर एक्टिविटी का जो है ना रूल्स एंड रेगुलेशन डिफाइन किया, और जब तक आप इंटरनल ऑडिट से होकर वो चीज़ नहीं गुजरेगी आप उसको अप्रूव नहीं करेंगे, उसको एक्सेप्ट नहीं। मैंने स्टेट बैंक में भी काम किया हुआ है, यकीन माने दी बेस्ट इंटरनल ऑडिट। और जो इंटरनल ऑडिट में बंदा लगाया जाता है उसको सारी कंपनी के अफेयर्स का, सारी डिपार्टमेंट में से एक्सपीरियंस होता है कि कहीं से भी कोई चीज़ आएगी और वो इंटरनल ऑडिट से गुजरना है तो उसको पता होना चाहिए कि उस डिपार्टमेंट के रूल्स क्या थे, क्या उन्होंने इसको फॉलो किया। बल्कि उन्होंने टिक लगानी होती है ना, अप्रूव करना होता है तो उसके लिए भी स्पेशल पेंसिल या स्पेशल इंक उनको दी गई है, वो उससे उसको अप्रूव करें। तो ये इंटरनल ऑडिट जो है ना, इट्स वेरी वेरी कि इसमें जो भी लोग इन्वॉल्व होंगे ये देखें कि उनको पता होना चाहिए कि जो रूल्स हैं उसके मुताबिक ही काम चल रहा है कि नहीं। ऐसे ही ना अप्रूव करते चले जाएं, बल्कि जो प्रोसीजर्स हैं उनको फॉलो किया गया।
एक ऑर्डर आप रिसीव करते हैं, उसकी बुकिंग हो रही है, उसके डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं, उसकी रिकॉर्डिंग हो रही है, उसकी इनवॉइस आ रही है, एंड ऑफ द डे उसकी पेमेंट होनी है। तो देखें तो सही गुड्स एक्चुअली आई भी हैं कि नहीं आई, पूरा पूरा डॉक्यूमेंटेशन उसके पीछे है या नहीं, वो पूरी एक ट्रेल देख, और जब तक वो सेटिस्फाई नहीं होते उसको इनवॉइस को अप्रूव नहीं करते, उसकी पेमेंट नहीं हो सकती। तो ये जो इंटरनल ऑडिट कमेटी है ये सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं है, मैं बता रहा हूँ, इसमें तो और बहुत सा काम। मतलब अकाउंट्स आपके फाइनल हो रहे हैं ना, तो ऑडिटर के साथ, एक्सटर्नल ऑडिटर के साथ मिलकर जब तक ये कमेटी अकाउंट्स को अप्रूव नहीं करेगी वो बोर्ड में पेश ही नहीं होंगे। ये भी उनके ज़िम्मा है कि वो उसको डिटेल में देखें। और जैसे मैंने कहा था कि अगर आप किसी कंपनी के अकाउंट एनुअल रिपोर्ट निकालें तो उसमें आपको मिलेगा कि ऑडिट कमेटी जो है उसके क्या क्या, उसके कंपोजिशन क्या है और उसकी ड्यूटीज़ में क्या क्या शामिल है। रिम्यूनरेशन कमेटी, ये रिम्यूनरेशन बेसिकली डायरेक्टर्स की बात कि डायरेक्टर्स को कितने पैसे दिए जाएंगे। अब क्वेश्चन ये है कि डायरेक्टर तो मालिक है कहते हैं, क्योंकि मेजर शेयर होल्डर्स तो वही हैं आजकल पाकिस्तान में, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको बाकायदा जो रिम्यूनरेशन कमेटी है वो आपकी रिम्यूनरेशन को फिक्स करेगी। मैं आपको बताऊं, ये बड़ी प्रॉब्लम्स हैं दुनिया में और मैंने ख़ुद से भी देखा है। मैं मुझे एक दफ़ा इसमें डाल दिया गया था किसी इंस्टीट्यूशन में, तो मैंने डायरेक्टर्स जो टॉप लेवल चेयरमैन था ना उसको ही कह दिया, बाकी नीचे के डायरेक्टर्स को भी कह दिया, मैं कहा जी आप मुझे लिख कर दें आपकी सैलरी कितनी चाहिए, उसमें क्या क्या बेनिफिट्स चाहिए, और वही आपको मिलेंगे और उसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा। मेरी छुट्टी हो गई थी कुछ अर्से के बाद। तो ये प्रॉब्लम है पाकिस्तान कि आप एक्शन लेंगे, लेना चाहिए, क्योंकि देखिए ना, ये ऐसा तो नहीं कि जो मर्ज़ी लेते चले जाएं आप। लेट्स फिक्स. आपको अगर कोई पर्क्स भी देने हैं तो वो भी डिफाइन होने चाहिए। इस तरह ह्यूमन रिसोर्स कमेटी, ये इसमें वो डायरेक्टर्स की सिलेक्शन भी है और बाकी स्टाफ जो आ रहा है उसकी सिलेक्शन भी है और उसकी रिम्यूनरेशन वगैरह का भी जो है, यानी कहीं भी आप एम्प्लॉय को हायर करना चाहते हैं किसी भी स्टेज पर किसी भी लेवल का, तो there is a committee for it. हमारे यहाँ इंटरव्यूज़ वगैरह होते हैं और जो इन्फ्लुएंस होता है ना बाहर से, वो नहीं होना चाहिए। कॉम्पिटेंट आदमी रखें और उसको प्रॉपरली रिम्यूनरेट करें ताकि वो डिलीजेंट मेहनत से काम भी करे। अनफॉर्चुनेटली आज के दौर जो में तो प्रॉब्लम्स हैं, आपको वैसे ही रख लेते तो हैं लेकिन आपको ड्यू शेयर नहीं मिलता जो मिलना चाहिए। This will not work.
नॉमिनेशन कमेटी, ये जो है डायरेक्टर्स की अपॉइंटमेंट के लिए कमेटी बनाई जाती है और मुख्तलिफ़ लोग अप्लाई करते हैं डायरेक्टर्स के लिए, आप ढूंढते हैं और फिर ये कमेटी जो है ये नॉमिनेट करती है कि इसमें से कौन कौन से डायरेक्टर्स जो है ना अपॉइंट कर सकते हैं। उनकी क्वालिफ़िकेशन देखते हैं, उनका एक्सपीरियंस देखते हैं, उनका नॉलेज देखते हैं और उनकी एक्सपर्टीज़ को सामने रखते हुए फिर आप बोर्ड के मेंबर बनाते हैं। तो ये इनका काम है नॉमिनेशन। अच्छा, जैसे मैंने कहा था कि नॉमिनेशन में सिर्फ ये जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं, इनकी बात हो रही है। और जो मैंने कहा फीमेल डायरेक्टर्स, उसका भी हिस्सा है। रिस्क मैनेजमेंट कमेटी, ये भी एक बहुत बड़ी जॉब है कि जी आपने मुख्तलिफ़ किस्म के जो रिस्क हैं उनको कैसे मैनेज करना। मसलन देखें, आप अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस कर रहे हैं तो उसमें देखें आपको फ़ॉरेन करेंसी आ भी जा रही है, फ़ॉरेन करेंसी जा भी रही है, उसमें रेट में जो फ्लक्चुएशंस आ रही हैं, how to manage, क्या आप कुछ रोल प्ले कर सकते हैं? तो ये इस कमेटी का ज़िम्मा है कि उस पर्टिकुलर रिस्क को कैसे आपने मैनेज करना। इसी तरह प्राइसेस ऑफ जो रिसोर्सेज हैं वो बढ़ती चली जा रही है, आपने काम तो चलाना है, तो how to manage that increase in prices, inflation को कैसे आपने manage. It's a very difficult job, लेकिन there are numbers of technology change आ रही है। अगर आप पुरानी मशीनें चलाते चले जाएंगे वो तो आउटडेट हो गई हैं, तो उनका तो फ़ायदा कोई नहीं, आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो कैसे, किस तरह से रिप्लेसमेंट होगी ताकि आप वो जो आउटडेट हो गई आपकी मशीन, उसको कैसे आप नई मशीन के साथ चेंज करें। प्रोक्योरमेंट कमेटी, इसमें पर्टिकुलरली जो परचेजेज़ हैं, जिस चीज़ जो रॉ मटेरियल ख़रीदना है या कोई चीज़ भी ख़रीदनी है तो उसके लिए कमेटी बनती है। अब इस कमेटी में अगर सब कमेटी बन जाती है कि इस लेवल तक की जो परचेज़ है, लेट से टू मिलियन तक की जो है वो इस कमेटी के पास जाएगी, और अगर उससे नीचे फ़र्ज़ करें लाख रुपए की चीज़ है तो उस नीचे वाली कमेटी में उसके मेंबर्स अगेन एक्सपर्ट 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 होने चाहिए, जिनको पता हो मार्केट में कहाँ पर क्या बिक रहा है और रिसोर्सेज की क्या क्या प्राइसेस चल रही हैं। और आपने देखा होगा कि टेंडर का भी एक सिस्टम है, आपको एक बहुत बड़ी चीज़ अगर चाहिए है तो आप टेंडर कॉल कर लेते हैं। यहाँ पर भी बहुत कुछ होता है टेंडर में भी, गॉड सेक, अब मैं उस डिटेल में तो नहीं जा रहा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो लोएस्ट प्राइस स्टैंडर्ड है उसी को आप जॉब दें, उसी से आप चीज़ें खरीदें। No, not necessary. Government department में ये भी होता है, मैं आपको बताता हूँ कि आपको एक देखते हैं कि आपने इस तरह का काम पहले कुछ किया है, अगर किया है तो उसमें अंडर ओवर बजट क्या गया है, यानी जो टेंडर आपने दिया था, जो प्राइस आपकी फिक्स हुई थी, उससे कितने परसेंट आपने ज़्यादा में कम में किया, कितने पीरियड के लिए दिया था और कितने पीरियड में हुआ, कितने पीरियड में नहीं हुआ। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये प्रोक्योरमेंट कमेटी का ही हिस्सा है, लेकिन इसमें बहुत सी डिटेल्स आ सकती हैं।
Chairman and chief operating officer should have separate office. यानी सेपरेट ऑफिस से मुराद ये कि वो दो इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं, चेयरमैन अलग है और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर अलग। चेयरमैन का काम नीचे लेवल को नहीं देखना है, वो बोर्ड के लेवल को देखना। चीफ एग्जीक्यूटिव का काम जो है वो ऑपरेशन को देखेगा कंपनी कि कहाँ कहाँ क्या कुछ हो रहा है। ऑपरेशन में सारी एक्टिविटीज़ ले लें आप, बाइंग से लेकर सेल्स तक ले लें, मैनेजमेंट के पार्ट को ले लें, अकाउंटिंग के पार्ट को ले लें, सारा जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर देखेगा। Regular meetings will be provide an effective check and balance. ये बहुत ज़रूरी है चेक एंड बैलेंस मीटिंग्स हों। मैं आपको बताता हूँ कि हमारे यहाँ तो बहुत कम है ये रिवाज, बाहर इस तरह से है, हर मंडे मॉर्निंग एक मीटिंग होती है, हर मंडे मॉर्निंग सुबह नाइन ओ क्लॉक करते हैं, करनी पड़ती है। हमारे यहाँ चले मंथली कोई मीटिंग कर लें वो भी काफ़ी है, लेकिन हमारे यहाँ अगेन मेंबर सीरियसली नहीं लेते इस चीज़ कि जी कमेटी की जो मीटिंग्स हैं वो बहुत ही ज़रूरी हैं। और देखिए अगर प्रॉब्लम्स हैं तो डिस्कस करें, ये नहीं कि आप उसको गरज लेकर जहन में निकल आए। No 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 no, if you got a problem please talk to about it, उसको रिजॉल्व करवाएं। देखिए ना, मीटिंग का मतलब ही ये होता है कि अगर कहीं पर इश्यू है तो उसको आप डिस्कस करके रिजॉल्व करें। तो ये मुख्तलिफ जो कमिटीज़ हैं इनके अपने अपने रोल्स हैं और इसमें बहुत सारी डिटेल्स हैं। मैंने जैसे कहा कि आप प्लीज़ जो किसी भी कंपनी की एनुअल रिपोर्ट उठाएं और उसमें इन कमिटीज़ की डिटेल्स अवेलेबल है, उनकी कंपोजिशन अवेलेबल है और उनका दायरा कार जो है वो अवेलेबल है, सारी चीज़ें उसमें आपको मेंशन की गई हैं। तो please just go through those reports and see how these committees are working. Thank you very much.